हेलो दोस्तों मैं डक्टर आरियान आपके अपनी यूटूब चैनल मेडिशिन नालेज में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे इसे क्लोवाल पी टैबलेट के बारे में आज हम जानेंगे इस टैबलेट के बेन फील्ड यूज डोस इवाम साइड इफेक्ट के बारे में उससे पहले दोस्तों दवाईयों के बारे में जनकारी पाने के लिए हमाई चैनल को सस्क्राइब करके रखें साथ में घंटी वाले भी बटन को दबाएं जिससे आपको लगता नई नई वीडियो मिलती रहें तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों इस एकलो वाल पी टेबलेट जिसे वैल से कमपनी बनाती है जिसकी 10 टेबलेट की प्राइस 69 रुपए होता है जो की आपको असानी से मेडिकल इस्टोर में मिल जाएंगे दोस्तों इस टेबलेट के कमपोजिशन के बारे में बात करें तो इस टेबलेट के अंदर इस एकलो फनेक 100 mg तथा पैराशिटमल 325 mg की स्ट्रेंद में अवलेबल होता है दोस्तों इस टेबलेट में उपस्तित कंट्रेंड इस एकलो फनेक एक नॉन इस्ट्राइक एन एस एईडी क्लास की मेडिसीन है तथा पैराशिटमल इंटी पैरेटिक है जिसका उप्योग बुगार को उतारने के लिए किया जाता है कि साथ हैत पैर में होने वाले दर्द कमर दर्द गूटने का दर्द अर्थ्राइटीस हड्डियों का दर्द मास पेशियों का दर्द सीर दर्द डात का दर्द साइटिका का दर्द गठिया का दर्द मोच का दर्द, एक्सिडेंटल चोंट या घाव का दर्द या शरीर में किसी भी प्रकार के होने वाली दर्द से रहात पानी के लिए इस टेबुट को उप्योग मैं लेते हैं केवाल पेट दर्द को चोंग कर दोस्तों अब जान लेते हैं इस टेब्लेट के डोस के बारे में तो दोस्तों डोस डॉक्टर पेशेंट की कंडिशन तथा बॉडिवेट को डिशाइट करते हैं दोस्तों किसी भी टेब्लेट को अपने से ने थी उपयोग करें हैं तो डॉक तो सक्षेड की त्सक्राइब टियर्ट के वारे में बात करें तो इस टेब्लेट का उपयोग तो कि आप देन फो सी दीन बाहा खौने के बाद उपयोग में ले सेBenremo दोस्तो अब जालेते प्रिकीशन यानि सौधानी के बारे में कि इन लोगों को इस टेब्लेट से सौधानी बरतनी चाहिए तो जो कितनी लिवर, हाट, डाइपरिटी, हाइपर टेंशन के पेशेंट है उसे इस टेब्लेट को अपने से उपयोग नहीं लेना चाहिए जैसे कि दोस्तों इसमें लिखा है कि पेरीस्टेमाल में कैसी सिरियेश लिवर डैमेज याइलर्जिक यानि आप डेली पेरासिटमाल टेब्लेट को उपयोग मिलेते हैं तो आप अपयोग लिवर को डैमेज कर सकता है पिर इलर्जी ऐ सखने को प्र शेलिंग ऑल फैस यानि मुह में सूजन हो सकता है या माउथ याने मुह में सूजन हो सकता है उसके अलावा थ्रोड गले में डिपकल्ट इन ब्रिथिंग इडिचिंग और रेसे याने खुजली या लाल चे गत्त भी देखे जा सकते हैं यदि आप इस टेबलेट को डेली उपयोग में ले रहे हो तो दोस्तों अब लास्ट अब बात कर लेते हैं साइडिपक्ट के बारे में दोस्तों इस टेबलेट में उपस्तीत कंटेंट से दी आपको इलर्जी तो कुछ कॉमन साइडिपक्ट देखे जा सकते हैं जैसे की खुजली लाल चकते नोजिया ओमीटिंग एडेक सीर दर्द पेड़ दर्द कब्स गैस दस्त मूसुखना ऐसा कुछ दिखे तो इस टेबलेट का उपयोग करना बंद करें और अपनी डेक्टर से कंसर्ट करें तो यह था दोस्तों इस एकलोवाल पी टेबलेट के बारे में कंप्लिजन करें दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करें साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें जिससे आप उन्हें नई वीडियो मिलती रहे तो धन्यवाद दोस्तों